श्री कृष्ण चरितमानस एपीसोड 18। इस एपिसोड में श्री कृष्ण द्वारा कंस के खूनी हाथी कुबलिया का वध बड़े ही रोमांचक तरीके से दर्शाया गया है। मंगल मूर्ति कृष्ण मुरारी, सकल त्रास के मेटन हारी। तो अंशुमाल तनया जहां बहती रहे अविराम, भारतीय दर्शन सहित उदित हुए ब्रज धाम, जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम। शंकर हरिओम जय जय बलराम। अंशुमाल तनिया यानी कि सूर्य की पुत्री कौन? यमुना। यमुना को सूर्य पुत्री कहा गया है। जहां लगातार बहती रहती हैं, वहीं यमुना के किन-, पावन किनारे पर भारतीय दर्शन यानी इंडियन फिलॉसफी, भारतीय संस्कृति का मूलाधार के सहित उस ब्रज में श्री कृष्ण का अवतार हुआ। अर्थात विश्व प्रसिद्ध गीता ग्रंथ के द्वारा उन्होंने पूरे विश्व को कर्म और योग का उपदेश दिया। इसीलिए श्री कृष्ण को कर्मयोगी भी कहा गया है। तो पावन वसुंधरा अवतरे प्रभु रूप मानव धार के, दीपार्थ को संजीवनी गीता के वचन उचार के। आगम निगम में जो नहीं वो वचन कहे उद्धार के, नियामक बने प्रभु धर्म के और प्रणेता संसार के। पवित्र भारत भूमि पर भगवान का रूप धारण करके कृष्ण ने अवतार लिया और जो अर्जुन मृत प्राय जैसा हो चुका था उसको संजीवनी बूटी दे करके, गीता रूपी संजीवनी बूटी दे करके उसे जीवित किया, युद्ध के लिए प्रेरित किया। अन्यथा वो हर प्रकार से उदास होकर रथ में पीछे जा बैठा था, उसे पसीना आ रहा था, वो लुढ़क गया था और कृष्ण से बार बार माफी मांग रहा था कि प्रभु ये प्रियजन हैं, घर के लोग हैं, मैंने कैसे मारूं। तब श्री कृष्ण ने समझाया कि अगर जब भ्रात ही शत्रु बने, ये भाई ही दुश्मन हो, जब भ्रात ही शत्रु बने होता न कोई पाप है, आगम निगम में भी यही कहता यही मैं साफ है।
अर्थात आगम जिगम में जो नहीं, वो वचन कहे उद्धार के। वेद शास्त्र में भी जो नहीं है, वो कल्याण रूपी वचन कहे। और नियामक बने प्रभु धर्म के धर्म के रचेता, धर्म को रचने वाले और प्रणेता संसार के, और पूरे संसार को प्रेरणा देने वाले। क्या प्रेरणा? कि कर्म करो, कर्म से भोजन मिलेगा, और योग करो, योग से शरीर स्वस्थ होगा। आज योग पर बहुत जोर दिया जा रहा है। बाबा रामदेव और अन्य लोग बड़ा जोर दे रहे हैं, परंतु हमारे देश के लोग भूल गए हैं कि योग आज से नहीं है। ये लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व श्री कृष्ण ने शुरू किया था और सबसे बड़े विश्व के योगेश्वर वो कहलाए थे, यानी योग के ईश्वर। योग के द्वारा शरीर को ठीक रखना, बीमारियों को समाप्त करना, यही योगेश्वर का कार्य था। और भोजन के लिए कर्म करना। महाभारत के युद्ध में भी यही हुआ था। मात्र श्री कृष्ण ने पांडवों के लिए भोजन मांगा था कि भाई इन्हें पांच गांव दे दीजिए और बस ये भोजन तो इन्हें भी चाहिए। परंतु दुर्योधन ने साफ कह दिया, कौरवों ने साफ कह दिया कि बिना युद्ध के मैं एक सुई की नोक के बराबर भूमि नहीं दूंगा। तब महाभारत का युद्ध श्री कृष्ण को कराना पड़ा। परंतु श्री कृष्ण ने कौरवों को हराया, पांडवों को जिताया, परंतु राज पांडवों ने नहीं किया। ठीक उसी प्रकार कंस को मारने के बाद भी वो राजगद्दी पर नहीं बैठे और राजा जो था पहले से, यानी उग्रसेन थे, उनको ही बिठाया था। कहीं राजलोभ उनके दिमाग में श्री कृष्ण के में नहीं था, इसीलिए महापुरुष और भगवान के सदृश उनको कहा गया है। श्री कृष्ण राजा धनुष का, राजा कंस का धनुष भंग करने गए और राजा कंस के सेवादारों को मार करके आगे बढ़ जाते हैं। राज सिंहासन की ओर जैसे ही कृष्ण और बलराम बढ़ते हैं तो कंस अपने खूनी की हाथी के महावत से कहता है कि जाओ तुरंत कृष्ण बलराम को खूनी हाथी से कुचल कर मार दो। और महावत खूनी हाथी कुबलिया गज को लेकर के चल देता है।
और महावत हाथी को कृष्ण बलराम पर ठेल देता है, परंतु श्री कृष्ण और बलराम जिन्होंने सोलह वर्ष तक अन्न नहीं छुआ था, केवल माखन मिश्री खाया था, इसके अलावा लौकिक शक्ति तो उनमें थी ही थी, अलौकिक शक्ति भी थी। इसीलिए राजा कंस के हाथी का भी उन्होंने वध कर दिया। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब भी करें और दोस्तों से भी शेयर करें। तो बहु अनीति तुमने करी, निर्बल दिए सताए। रे गौ पालक व्यर्थ में रहे इतने क्यों इतराए। जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय बलराम। हाथी के महावत ने श्री कृष्ण और बलराम से कहा कि तुमने, अरे गऊ पालने वाले छोकरो, तुमने अब तक निर्बल ही मारे हैं, तुम इतरा रहे हो, आज तुम्हारा सबल से पाला पड़ा है, मैं देखता हूं तुम कितने बलशाली हो। बहुबलशाली बनते बालक, कुबली बने दोन का घालक। सिखया कंस महावत बोला, तेरे बल को ये गज तोला। अरे बच्चों, बहुत बलशाली बनते हो, अब ये धाती कुबली जो तुम दोनों को मार देगा। कंस ने जैसा कहा था उसी तरह से महावत कंस की भाषा बोल रहा था, तुम्हारे बल को भी तोलेगा और तुम्हें मारेगा भी। <clears throat> कुबली को ले सम्मुख आया, तब बलदाऊ बचन सुनाया। जब महावत कुबली हाथी को लेकर के आया तो बलराम जी ने कहा कि हे गजपाला सुनो कथन हमारी, गज को ले ओ द्वार से टारी। ले जाओ हाथी को यहाँ से बचा लो, हटाओ। बनो न बाधक, बनो न बाधक जाए नृप पासा, हुआ महावत अति उदासा। कहे पुकार नहीं चूक हमारी, हाथी नष्ट होए अब थारी। अरे हमारे बाधक मत बनो, इस हाथी को हटा लो, क्यों मरवाना चाहते हो, हमारे रास्ते से हट जाओ। सौ हाथी बल रखे गज राजा, सौ हाथी बल रखे गज राजा, तुम चेहरा बल कूते ये आजा। अस के झुंझलाया गज पाला, अस के झुंझलाया गोपाला, ठेला ठेल दिया कुबली मतवाला। महावत ने कहा कि सौ हाथियों का बल रखता है, तुम क्या औकात रखते हो, तुम क्या बात कर रहे हो। ऐसा कह करके महावत ने, यानी गजपाल ने क्रोध में भर करके कुबली हाथी को उनके ऊपर छोड़ दिया। और खूनी गज आपे, खूनी गज अति क्रोध में आक्रामक एक साथ। सम्मुख बलदाऊ खड़े, घुमा फिरा दिया हाथ। जगत पति कृष्ण चंद्र बद जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय बलराम। खूनी हाथी जैसे ही गुस्से में बढ़ा तो बलराम वहां खड़े थे, उसमें एक घूंसा जोर से मारा। पुनः बलराम किया हल से प्रहारा, एक ही बार हमें हाथी चिंगारा। फिर बलराम ने हल से एक प्रहार किया तो हाथी चिंगारने लगा। श्री कृष्ण ने दिया एक रेला, पूंछ पकड़ बलदाऊ ठेला। तो कृष्ण ने तो आगे से सूंड पकड़ कर रेला दे दिया और बलदाऊ ने पूंछ पकड़ के खींचा। हाथी हाथी हटा महावत घबराया, तुरंत कंस का मन भय छाया। अब हाथी पीछे को हटने लगा, तभी महावत घबरा गया। क्यों? उसे पता थी कि अगर तू हट गया या तेरा हाथी हट गया तो कंस तुझे मार देगा। इस प्रकार से दोनों ही ओर मौत दिखाई दी। मारा अंकुश दीना ठेला, कुंजर करे बोरे लंपेला। अब महावत ने हाथी को गर्म करने के लिए यानी क्रोध भरने के लिए उसमें एक बहुत जोर से अंकुश मारा, यानी भाला जैसा एक हथियार होता है उसे अंकुश कहते हैं। वो हाथी में मारा पेल करके, तो हाथी भी पेलम पेला मचाने लगा, उत्पात मचाने लगा, चिंगाड़ने लगा। कुंजर कौथिक निरख मुरारी, अणिमा सिद्ध करिए त्रिपुरारी। हाथी के कौतुक देख करके, क्रोध देख करके भगवान कृष्ण ने तुरंत अणिमा सिद्धि, क्यों? आठ सिद्ध नवनिधि के दाता, आठ सिद्धियां हैं जिनमें दूसरी सिद्धि अणिमा है। अणिमा का तात्पर्य यह है शरीर को बड़े से बड़ा कर लेना और छोटे से छोटा बना लेना। तब श्री कृष्ण ने तुरंत अणिमा सिद्धि से अपने शरीर को कभी छोटा करते हैं, कभी बड़ा करते हैं। हाथी के नीचे से भी निकल जाते हैं और आगे से भी निकल जाते हैं। इधर उधर की ओट में कान्हा, सूक्ष्म रूप करें कौतुक नाना। पेट के नीचे से निकल गए और छोटा रूप बना करके अनेक प्रकार से कौतुक करते हैं। पूंछ पकड़ घेरे यदुराई, अब आगे हलधर रहे दवाई। पहले हलधर पीछे थे, अब आगे पहुंच गए, यानी सूंड पकड़ के ठेल रहे हैं, तो कृष्ण जी पूंछ पकड़ के ठेल रहे हैं। क्रीड़ा करें वाहन वारण से दो, विस्मित हुए बिलोकें जो।
दोनों हाथी से, मस्त हाथी से, खूनी हाथी से खेल रहे हैं और जो लोग देख रहे हैं वो बड़ा आश्चर्य कर रहे हैं कि ये हो क्या रहा है आखिर। और हो क्या रहा था कि रक्षक भक्षक दो विधि होए लोह का रूप, तद अनुरूप दे फल जो सृष्टि का भूप जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम। शंकर हरिओम जय जय घनश्याम। रक्षा करने वाला और मारने वाला दोनों विधि से ही लोहा का रूप होता है। जैसे लोहा तलवार के रूप में तो भक्षक है, यानी काट देगा तलवार है तो, और ढाल के रूप में रक्षक है। लोहे से ही ढाल बनती है और लोहे से ही तलवार बनती है। ढाल रक्षा करती है, तलवार काटती है, यानी एक चीज के दो रूप है। उसी प्रकार से भगवान श्री कृष्ण के भी दो रूप थे। लौकिक रूप में वो मनुष्य थे और अलौकिक रूप में अवतार भगवान थे। तो जो सृष्टि का स्वामी है वो ईश्वर उसी अनुरूप फल देता है। जिस प्रकार से कर्म हो जिसके, उसी प्रकार फल देता है। तदनुरूप ही दे फल जो सृष्टि का भूप। तो बहुत देर तक श्री कृष्ण बलराम हाथी से युद्ध करते रहे। बहुकाल तक कौतिक किए बल निरख शक्ति लखावई, भंडार लौकिक शक्ति का कान्हा से पार न पावही। दीना पटक गज खूनी को उठ पुनः पुनः वो आवही। अंत दीना ऐसा पटक कुंजर नहीं उठ पावही। अर्थात बहुत देर तक भगवान कृष्ण ने, बलराम ने उसे हाथी को परेशान किया। शक्ति का भंडार था श्री कृष्ण के पास, इसलिए हाथी पार नहीं पाया और उन्होंने खूनी हाथी को पटक पटक करके अंत में मार दिया, उसके प्राण पखेड़ू उड़ गए। और इस प्रकार श्री कृष्ण और बलराम ने कंस के खूनी हाथी कुवलिया गज का वध कर दिया। इसे हम एक भजन के रूप में भी प्रस्तुत कर रहे हैं। भजन इस प्रकार है।
कुवलिया गज मारा मथुरा जाए, कुवलिया गज मारा मथुरा जाए, बलराम और मुरारी बिरज में उदित हुए हैं अवतारी बिरज में उदित हुए हैं अवतारी। खूनी हाथा, खूनी हाथी राजा कंस का, खूनी हाथी राजा कंस का कई हाथियों के बल वाला, खूनी हाथी राजा कंस का कई हाथियों के बल वाला, ठेल दिया हाथी को उन पर क्रोधित होकर गजपाला, पूंछ पकड़ ली बलदाऊ ने, पूंछ पकड़ ली बलदाऊ ने, खींचे सूंड मुरारी बिरज में पैदा हुए हैं अवतारी बिरज में पैदा हुए हैं अवतारी। बलदाऊ पीछे को खींचे कृष्ण रहे आगे ठेला, बलदाऊ पीछे को खींचे कृष्ण रहे आगे ठेला, दोनों भ्रात भिड़े हाथी से कर रहे वो रे लंपेला, दोनों भ्रात भिड़े हाथी से कर रहे वो रे लंपेला। माखन मिश्री का बल दौन में, माखन मिश्री का बल दौन में, और हाथी भरे चिंगारी बिरज में उदित हुए अवतारी बिरज में उदित हुए अवतारी। अलौकिक शक्ति के आगे हाथी पटके खाने लगा, अलौकिक शक्ति के आगे हाथी पटके खाने लगा, कैसे भागूं अब मैं यहाँ से ऐसी घात लगाने लगा, कैसे भागूं अब मैं यहाँ से ऐसी युक्त लगाने लगा। अणमा सिद्ध से कान्हा जी ने, अणिमा सिद्ध अपनाई कान्हा ने, हाथी पटका भारी बिरज में उदित हुए हैं अवतारी बिरज में उदित हुए हैं अवतारी। बार बार पटके खाने से, बार बार पटके खाने से हाथी का मनोबल टूट गया, बार बार पटके खाने से हाथी का मनोबल टूट गया। ऐसी पटक लगाई आखिर, ऐसी पटक लगाई कान्हा ने उसका मस्तक फूट गया, ऐसी पटक लगाई कान्हा ने उसका मस्तक फूट गया। प्राण निकलने से पहले, प्राण निकलने से पहले मारी अंतिम चिंगारी बिरज में उदित हुए अवतारी बिरज में उदित हुए मुरारी। कुबलिया गज महाराज मथुरा जाए, कल कुबलिया गज मारा मथुरा जाए, कुबलिया गज मारा मथुरा जाए, बलदाऊ और मुरारी ब्रज में उदित हुए अवतारी, बिरज में उदित हुए हैं अवतारी। राधा कृष्ण चरित अति पावन, राधा कृष्ण चरित अति पावन, मंगल में अतिशय मन भावन। बोलो कृष्ण भगवान की जय।